Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही इजी तरीके से chocolate cake. इसको बनाना बहुत आसान है और ये बहुत झटपट बनकर रेडी हो जाता है। तो शुरू करते हैं इसको बनाना। तो यहाँ मैं cake बना रही हूँ गैस पे, ओवन में नहीं बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई को प्रीहीट करने के लिए रख लिया था ढककर 10 मिनट के लिए। और यहाँ पे हम लेंगे cake टिन। तो cake टिन को मैंने पहले ऑयल से ग्रीस कर लिया चारों ओर। तो इस तरह से हमें cake टिन को ग्रीस कर लेना है। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा मैदा। तो मैदे से हमने इसको डस्ट करना है। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच के करीब मैदा लिया है। अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप उसको इसमें डाल सकते हैं। मैदा डालने के बाद हम इसको चारों ओर से इस तरह फैला लेंगे और जो बाकी का एक्सेस मैदा है वो इस तरह झाड़ लेंगे। तो ये देखिए हमारा cake टिन एकदम रेडी हो चुका है। अब हम बनाएंगे cake का बैटर। तो हम यहाँ पे लेंगे आधा कप दही। तो दही हमें यहाँ पे गाढ़ा वाला लेना है और फ्रेश दही लेना है। इसको थोड़ा सा मैं फेंट लूँगी। अब मैंने यहाँ पे लिए पीसी हुई चीनी थ्री बाई फोर्थ कप, मतलब एक कप से थोड़ी सी कम है। तो अगर आप वैसे साबुत चीनी पीसेंगे तो आप आधा कप चीनी पीसना तो वो थ्री बाई फोर्थ कप बन जाती है पीस के। इनको अच्छे से मिक्स करना है हमें दही पे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दही और चीनी अच्छे से मिक्सअप हो चुकी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। तो ऑयल यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। हमें इसमें स्ट्रॉन्ग स्मेल वाले ऑयल का यूज़ नहीं करना है, जैसे मस्टर्ड ऑयल है वो हमें इसमें नहीं यूज़ करना है। ऑयल मैंने यहाँ पे लिया वन बाई फोर्थ कप। इसको हमें दही और चीनी में अच्छे से मिक्सअप करना है। तो आप लोग देख सकते हैं ऑयल भी हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है दही पे। अब हम डालेंगे इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ी सी छन्नी ली है। तो छन्नी से डालने से क्या होता है, हमारा cake बहुत ही फूला फूला बनता है और स्पंजी बनता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे लिया एक कप मैदा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी कोको पाउडर। तो हम लोग यहाँ पे chocolate cake बना रहे हैं, तो मैंने यहाँ पे वन बाई फोर्थ कप लिया है कोको पाउडर। अब मैं इसमें ऐड करूँगी बेकिंग पाउडर वन टीस्पून और वन बाई फोर टी स्पून हम लोग इसमें ऐड करेंगे बेकिंग सोडा। इसको सीव कर लेंगे। तो इस तरह से करने से इसमें जो एक्स गुठलियाँ वगैरह होंगी वो हट जाती है। प्लस जो cake होता है वो बहुत ही स्पंजी और सॉफ्ट बनता है। तो अभी हमें क्या करना है, इसको हल्के हाथों से मिक्स करना है। इसको बिल्कुल हम फेंटेंगे नहीं, हम हल्के हल्के हाथों से इसको मिक्स कर लेंगे।
तो आप लोग देख सकते हैं जो cake का बैटर है बहुत ही थिक हो रहा है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। तो दूध हमें यहाँ पे एक साथ इसमें ऐड नहीं करना है और ध्यान ये रखना है कि जो भी हम मिल्क इसमें ऐड करेंगे वो होना चाहिए रूम टेम्परेचर में, मतलब हमें ठंडा या गर्म दूध को इसमें ऐड नहीं करना है। तो ये रूम टेम्परेचर का मैं मिल्क इसमें ऐड कर रही हूँ। तो हमें एक साथ इसमें मिल्क नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए हमें इसको मिक्स करते रहना है, क्योंकि हमें बैटर थिक चाहिए लेकिन फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का चाहिए। इस Chocolate Cake को बनाना बहुत इजी है और इसका टेस्ट तो बहुत अच्छा आता है। तो आप लोग एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना, आप लोग को ये बहुत पसंद आएगा। आप इसको टी टाइम के लिए भी बना सकते हैं, ये झटपट बन जाता है और बहुत टेस्टी बनता है। तो ये देखिए हमारा cake का बैटर अभी भी थोड़ा सा थिक है, तो मैं इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड करूँगी। तो हमें इसको तेज़ तेज़ नहीं फेंटना है, जैसे मैं फेंट रही हूँ हल्के हल्के हाथों से इसको मिक्स करना है। इस cake को आप सूजी से भी बना सकते हैं। सूजी का cake ज़्यादा हेल्दी होता है और उसका जो प्रोसेस होता है वो थोड़ा सा अलग होता है। सूजी को थोड़ा भिगाना पड़ता है। तो मैंने सूजी की cake की रेसिपी भी share की है, तो अगर उसका लिंक आपको चाहिए होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो मैंने उसका Chocolate Cake तो नहीं बनाया, लेकिन जो सूजी का सिंपल सा cake होता है वो उसमें बना है, तो उसका लिंक मैं आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में। तो ये देखिए हमारा बैटर बनकर रेडी है। तो हम तुरंत ही इसको बेक करने के लिए रख लेंगे। देखिए इस तरह से हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, बिल्कुल फ्लोइंग होना चाहिए और गाढ़ा होना चाहिए। आप लोग देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा है। यहाँ पे मैं प्लेन cake को बना रही हूँ, उसमें मैं कोई भी ड्राई फ्रूट वगैरह टूटी फूटी कुछ ऐड नहीं कर रही हूँ। तो इसको हम टैप कर लेंगे ताकि जो एयर बबल्स है वो हट जाए। यहाँ पे मैंने पैन को प्रीहीट किया था, तो उसमें मैंने एक स्टैंड रखा था, उसके ऊपर मैं cake की टिन को रख लूँगी। अभी हमें इसको कुक करना है 40 से 45 मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पे। मतलब आपकी जो फ्लेम है ना लो होनी चाहिए ना मीडियम होनी चाहिए, उसके बीच की होनी चाहिए। तो ये देखिए मैं नाइफ़ से चेक कर रही हूँ और नाइफ़ हमारी एकदम साफ़ निकली है और cake बनकर हमारा रेडी है। अब हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो cake ठंडा हो चुका है, अब मैं इसको डीमोल्ड कर लूँगी। तो इस तरह से हम लोग नाइफ़ को चारों ओर इसको घुमा लेंगे एक बार। ये बहुत आसानी से डीमोल्ड हो जाता है, ये बिल्कुल नहीं चिपकता है। तो ये देखिए हमारा सुपर स्पंजी और सॉफ्ट cake बनकर रेडी है और आप लोग देख सकते हैं कितना परफेक्ट फूला हुआ है और बहुत ही अच्छा बना है। अब मैं आपको इसको कट कर कर दिखाती हूँ।
तो आपको कट करने से लग रहा होगा कि ये कितना सॉफ्ट और स्पंजी बना है। तो आप भी इंजॉय कीजिए इस cake को और आप लोग ज़रूर बनाना इसको, आप लोग को बहुत पसंद आएगा। और आप अगर इस मेजरमेंट से बनाएंगे तो आपका cake भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो ये देखिए कितना स्पंजी और फूला हुआ जालीदार cake हमारा बनकर रेडी है। तो दोस्तों रेसिपी पसंद आएगी तो लाइक करना और share करना, और चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। Thanks for watching. फिर जल्दी मिलूंगी एक नए रेसिपी के साथ। Bye bye.